नमस्कार, वेबदुनिया न्यूज में आपका स्वागत है और नजर डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर। क्रिस्टन मिशेल ने कहा कि सोनिया गांधी को मैंने जानबूझकर निशाना बनाया। अगस्ता वेस्टलैंड हेलीकॉप्टर सौदा रिश्वत कांड के बिचौलिए क्रिस्टन मिशेल ने कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी बहुत ताकतवर थी, इसलिए उसने उन्हें इस काम के लिए इस्तेमाल किया। मिशेल ने स्वीकार किया कि उसे लगता था कि सोनिया देश की सबसे ताकतवर नेता है, इसलिए उन्हें निशाना बनाया गया और इस काम में उसने ब्रिटिश उच्चायुक्त की मदद ली। मिशेल ब्रिटिश नागरिक है और वह इस सौदे का दलाल है। हालांकि बिचौलिए ने यह भी कहा कि इस सौदे को लेकर श्रीमती गांधी, मनमोहन सिंह तथा ए के एंटनी से कभी भी मुलाकात नहीं हुई। उसने यह भी कहा कि इस सौदे को लेकर उसने इटली की अदालत में जो दस्तावेज पेश किए हैं वे सही है और सोनिया भी इस सौदे में अहम भूमिका में रही। विजय माल्या के खिलाफ सीबीआई का रेड कॉर्नर नोटिस। सीबीआई और प्रवर्तन निदेशालय ने शराब कारोबारी विजय माल्या पर शिकंजा कसते हुए उनके खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया है। सीबीआई ने रेड कॉर्नर नोटिस जारी करके उसे इंटरपोल के पास भेज दिया है। अब इसे इंटरपोल ब्रिटेन में जारी करेगा। इससे पहले प्रवर्तन निदेशालय ने माल्या के खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस और गिरफ्तारी को लेकर सीबीआई मुख्यालय में भी एक पत्र भेजा था। इसके अलावा बैंकों से कर्ज लेकर वापस न करने के मामले में कार्रवाई करते हुए निदेशालय ने माल्या के शेयरों को फ्रीज करने की योजना भी बनाई है। निदेशालय का यह फैसला ब्रिटिश सरकार के उस जवाब के ठीक अगले दिन आया है जिसमें कहा गया कि माल्या को भारत को सौंपा नहीं जा सकता क्योंकि उसके पास ब्रिटेन का रेसिडेंसी परमिट उन्नीस सौ बयानवे से है। हैदराबाद में उतरा दुनिया का सबसे बड़ा विमान। दुनिया का सबसे बड़ा कार्गो प्लेन बीती रात हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट में लैंड हुआ। यह विमान छह सौ टन वजनी है और एक बार में छह सौ चालीस टन सामान ले जा सकता है। छह इंजन वाला यह विमान बिना रिफ्यूलिंग के अठारह घंटे तक बिना रुके उड़ान भर सकता है। यह विमान बुधवार के कीव से ऑस्ट्रेलिया के लिए रवाना हुआ था। ये कार्गो प्लेन चौरासी मीटर लंबा, अठारह दशमलव एक मीटर ऊंचा है। इसमें छह इंजन लगे हैं। इसका वजन छह सौ टन है। इसके विंग की लंबाई अट्ठासी दशमलव चार मीटर है, जो बोइंग सात सौ सैंतालीस की दो गुनी है। लैंडिंग के लिए इस प्लेन में बत्तीस टायरों का लैंडिंग गियर सिस्टम लगा हुआ है। यह विमान छह मंजिला है। इसमें एक साथ डेढ़ हजार लोग बैठ सकते हैं।